हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आप सभी का techno mini चैनल में एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, प्लीज़ अगर आपको मेरे चैनल पे कोई भी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक है कि हम डिफरेंस देखेंगे कि RAM और ROM में डिफरेंस क्या है। दोनों एक Memory है, दोनों हम डाटा को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं। तो हम डिस्कस करेंगे कि difference between the RAM and ROM. तो RAM जो होती है, RAM को हम random access memory भी बोलते हैं, random access memory. और random access memory बोलते हैं, उधर ROM को बोलते हैं read only memory. RAM है जो, उसमें हम इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं और रिट्रीव भी कर सकते हैं। RAM है जो वो उसमें हम इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं जो हमने स्टोर की है और रिट्रीव कर सकते हैं किसी भी टाइम में। और जो ROM है उसमें हम इंफॉर्मेशन है जो परमानेंटली स्टोर कर सकते हैं। जो RAM थी उसमें हम कैसे स्टोर कर सकते हैं, मतलब टेम्परेरी हम डाटा जो भी है स्टोर कर सकते हैं। सेकंड इसका ऑप्शन है, डिफरेंस है कि जो RAM है वो है वॉलेटाइल स्टोरेज Memory और जो ROM है वो है नॉन वॉलेटाइल स्टोरेज Memory. तो वॉलेटाइल का मतलब है कि जैसे हम कोई भी डाटा हम सेव कर रहे हैं तो वॉलेटाइल का मतलब है कि हमें उसमें हमें पावर की सप्लाई हमेशा देनी पड़ेगी, तभी वो डाटा हमारे पास स्टोर होता है। अगर वो जो पावर की पावर सप्लाई है अगर हम वो बंद कर देंगे तो जो डाटा हमने स्टोर करना था वो स्टोर नहीं होता, वो रिमूव हो जाता है। और इसका ऑपोजिट है ROM का नॉन वॉलेटाइल। जो ROM है वो एक नॉन वॉलेटाइल स्टोरेज Memory है, उसमें हमें पावर परमानेंटली हम क्या कह सकते हैं कि हमेशा हमें पावर सप्लाई की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसमें हम बिना पावर से भी डाटा अपना जो भी स्टोर करना वो कर सकते हैं। और नेक्स्ट हमारे पास इसका डिफरेंस है कि जो RAM है उसमें हम रीड भी कर सकते हैं डाटा को, राइट भी कर सकते हैं वो Memory को। जो ROM है उसमें हमें ओनली रीड कर सकते हैं डाटा Memory, जो रीड को, जो डाटा हमने एंटर किया उसको रीड कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन है जो इसमें वो RAM में वो हम अल्टर भी कर सकते हैं। अल्टर का मतलब है कि अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो हम उसमें चेंजेस कर सकते हैं। अगर हमने कुछ गलत लिख दिया, कुछ ऐड करना है, वो हम RAM में ऐड कर सकते हैं। ROM में हम वो चीज़ नहीं कर सकते, अल्टर नहीं कर सकते। अगर हमने एक बार डाटा स्टोर कर दिया, डाटा ऐड कर दिया तो वो सेम परमानेंटली वही रहता है, उसमें हम कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। नेक्स्ट हमारे पास है कि it is possible to randomly select and store the information. इसमें हम रैंडमली कोई भी डाटा स्टोर कर सकते हैं, रैंडमली हम डाटा सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर जैसे हमने फर्स्ट थ्री पार्ट्स सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, उसके बाद बीच में छोड़ दिया, उसके बाद हमने ऐड कर लिए, ऐसे है रैंडमली। लेकिन जो ROM है उसमें वो रैंडमली हम सिलेक्शन नहीं कर सकते। और नेक्स्ट मैं बता देती हूँ, नेक्स्ट इसमें आ जाता है कि इसमें जो RAM की एग्जीक्यूशन स्पीड होती है, RAM की जो एग्जीक्यूशन कैसे वर्क करना उसने, एग्जीक्यूशन जो स्पीड होती है वो किस पे, वो RAM की कैपेसिटी पे डिपेंड करती है कि कितनी हमारी, मतलब कह सकते हैं कि कितनी कैपेसिटी है उसमें, कितना डाटा हम स्टोर कर सकते हैं, उसके, उसकी स्पीड पे डिपेंड करती है एग्जीक्यूशन, मतलब कैपेसिटी पे डिपेंड करती है एग्जीक्यूशन स्पीड। जो ROM है उसमें ये कुछ भी डिपेंडेंट नहीं है, वो हम जैसे भी उसकी स्पीड है उस पर काम करते हैं, वो विदाउट स्पीड है या एग्जीक्यूशन कैपेसिटी उस पर डिपेंड नहीं करती। और नेक्स्ट RAM है जो वो क्या अलाउ करती है कि computer कोई भी डाटा है क्विकली रन कर सके, कोई भी एप्लीकेशन रन करनी है वो इजीली कर सकती है। लेकिन ROM में क्या है, जो डाटा हमें स्टोर करना है या स्टोर किया है उसको पहले हमें इनिशियलाइज करने के लिए बूट करना पड़ता है। बूट मतलब कह सकते हैं कि जब हम computer स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में बूटिंग प्रोसेस होती है, तो वो उसमें क्या है, पावर सप्लाई हम बूट कहते हैं उसको, इनिशियली बूट करना पड़ता है computer को, देन हमारे पास वो प्रोग्राम है वो हम स्टोर कर सकते हैं जो भी हमने हमें करना है। और नेक्स्ट है हमारे पास कि जो RAM है, जो RAM है उसकी टाइप्स हैं स्टैटिक RAM, डायनेमिक RAM. और ROM की जो टाइप्स हैं P ROM, E PROM, double E PROM, ये इनकी टाइप्स हैं। ये इनका डिफरेंस थे जो हमने आज डिस्कस किए। और इसका एक और डिफरेंस मैं बता देती हूँ। और ये देखिए मैं आपको पिक्चर में दिखा देती हूँ। एक साइड जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो RAM की पिक्चर है और दूसरी साइड है ROM की पिक्चर। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और thank you so much for watching this. Thank you so much.